नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं Tarikh, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 5 अक्टूबर है और आज की तारीख का संबंध है एक महारानी से। बुंदेलों हरबोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। सुभद्रा कुमारी चौहान की इस कविता ने भारत के बच्चे बच्चे को रानी लक्ष्मीबाई की कहानी से रूबरू करवाया। अक्टूबर 2021 का महीना चल रहा है और वक्त चल रहा है कविताओं से और कवियों से कोट अन कोट प्रेरणा लेने का। हम भी सुभद्रा कुमारी चौहान से एक प्रेरणा ले लेते हैं कोट अन कोट, और आपको सुनाते हैं कविता चंदेलों रजवाड़ों के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो गढ़ मंडल की रानी थी। गढ़ मंडल यानी Gondwana के उत्तर का इलाका। सोलहवीं शताब्दी में यहाँ रानी दुर्गावती ने मुगलों की विशाल सेना से लोहा लिया और वीरगति को प्राप्त हुई। 1820 में अंग्रेज प्रशासक सर विलियम हेनरी स्लीमैन ने भारत में प्रवास के दौरान बनाए अपने नोट्स में लिखा, आज भी उसकी समाधि दो पहाड़ियों के बीच एक सकरे रास्ते पर देखी जा सकती है। ये वही जगह है जहां वो जंग के मैदान में आखिरी बार गिरी थी। समाधि के बगल में बड़े-बड़े दो गोल पत्थर हैं। मान्यता है कि ये रानी के शाही ढोल थे जिन्हें पत्थर में तब्दील कर दिया गया। रात के सन्नाटे में आज भी उनकी आवाज़ जंगल के उस पार तक गूंजती है। वो अपने योद्धाओं की आत्माओं को बुलाती हैं जिनकी हजारों समाधियां आसपास ही हैं। कौन थी रानी दुर्गावती, जानने के लिए शुरू से शुरू करते हैं। 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी को पानीपत की पहली लड़ाई में हराया और मुगल सल्तनत की नींव रखी। उसकी मौत के बाद 1530 में हुमायूं को मुगल सल्तनत की कमान मिली, लेकिन हुमायूं का राज केवल 10 साल रहा। 1640 में शेर शाह सूरी, जिसे हुमायूं उस्ताद बादशाहन यानी बादशाहों का गुरु बुलाता था, उसने हुमायूं को हराकर सूरी सल्तनत खड़ी कर ली। इसी दौरान मध्य भारत में अलग-अलग वंशों और राजे रजवाड़ों का शासन चलता रहा। इनमें सबसे मजबूत था Gondwana राज्य, जिस पर गोंड वंश का शासन था। आज के हिसाब से विदर्भ का पूर्वी इलाका, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ का कुछ इलाका मिलाकर Gondwana राज्य का तब का इलाका बनता है। Gondwana में भी चार रियासतें थीं, जिनमें सबसे मजबूत थी गढ़मंडल, आज के हिसाब से जबलपुर मंडला का इलाका। सोलहवीं सदी की शुरुआत में उत्तर भारत में लोधी और बाबर की लड़ाई चल रही थी। तब गढ़मंडल एक छोटा सा राज्य होता था। अड़तालीसवें गोंड राजा संग्राम शाह के कमान संभालने के बाद उन्होंने अपने राज्य को विस्तार दिया और आसपास के बावन दुर्गों पर अधिकार कर लिया। गढ़मंडल गोंड राजाओं की सबसे ताकतवर रियासतों में से एक था। उनके पास एक हजार हाथी, बीस हजार घुड़सवार सैनिक और एक बड़ी सेना थी। Gondwana के पड़ोस में चंदेल राजपूतों का राज्य महोबा था। इस पर राजा Keerat Rai का शासन था। चंदेलों ने कभी महमूद गजनी का सामना किया था, खजुराहो के मंदिर का निर्माण कराया था, लेकिन 1530 आते आते चंदेल एक छोटे से हिस्से में सिमट कर रह गए थे। 1526 में जब बाबर ने लोधी को हराया, उसी साल चंदेल वंश में आज ही के दिन यानी 5 अक्टूबर को एक राजकुमारी का जन्म हुआ। दुर्गाष्टमी के दिन पैदा होने के कारण उनका नाम रखा गया दुर्गावती।
दुर्गावती ने अपना बचपन Kalanjar के किले में गुजारा। बचपन से ही घुड़सवारी और तीरंदाजी का शौक था। अकबरनामा में अबुल फजल ने दुर्गावती के लिए लिखा, वो बंदूक चलाने और निशानेबाजी में माहिर थी और लगातार शिकार पर जाती। उनके बारे में एक और किस्सा मशहूर है कि शिकार के दौरान उन्हें कोई बाघ दिख जाता तो वो जब तक उसे निशाना नहीं बना लेती, पानी नहीं पीती। राजकुमारी दुर्गावती बड़ी हुई तो आसपास के राज्यों में उनकी खूबसूरती और युद्ध कौशल के चर्चे फैलने लगे। ये खबर गढ़ मंडल तक भी पहुंची। संग्राम शाह के बड़े बेटे का नाम था Dalpat shah, जिनकी शादी वो किसी कुलीन राजकुमारी से करना चाहते थे। राजकुमारी ने Dalpat shah की वीरता के किस्से सुने थे, लिहाजा उन्हें इस शादी से कोई एतराज नहीं हुआ। चंदेलों की तब पड़ोस के कालाचूरी राजाओं के साथ दुश्मनी थी। दुर्गावती को एहसास था कि अगर गोंड वंश से रिश्ता जुड़ जाए तो चंदेलों की शक्ति बढ़ जाएगी। लेकिन राजा Keerat Rai शादी को नहीं तैयार थे। क्यों? क्योंकि क्षत्रिय वंश के चंदेल गोंड वंश में शादी नहीं किया करते थे। वही जात पात ऊंच नीच का खेल। अंत में जब संग्राम शाह अपनी फौज लेकर Kalanjar के द्वार पर जा पहुंचे, तब Keerat Rai को हार माननी पड़ी और 1542 में दुर्गावती और Dalpat shah की शादी हुई। दुर्गावती तब 18 साल की थी। 1545 में जब शेर शाह सूरी ने Kalanjar के किले पर आक्रमण किया तो गढ़मंडल ने चंदेलों की मदद की। इस युद्ध में शेर शाह सूरी की मौत हुई और उसी साल रानी दुर्गावती ने भी एक बेटे को जन्म दिया जिसका नाम था वीर नारायण। वीर नारायण 5 साल का हुआ तो Dalpat shah चल बसे। 5 वर्ष के वीर नारायण को गद्दी पर बिठाकर रानी दुर्गावती राजकाज का काम देखने लगी, क्वीन मदर। उधर शेरशाह सूरी के बाद मालवा पर सुजात खान ने कब्जा किया। 1555 में मालवा की बागडोर उसके बेटे Baz Bahadur खान के हाथ में आई। Baz Bahadur ने 1556 में गढ़मंडल पर हमला कर दिया। इस लड़ाई में उसे रानी दुर्गावती के हाथों मुंह की खानी पड़ी। उसने दोबारा इसके बाद कभी Gondwana की तरफ नजर नहीं डाली। इसी साल यानी 1556 में हुमायूं का इंतकाल भी हुआ और अकबर ने गद्दी संभाली। गद्दी संभालते हुए उसकी नजर मालवा पर पड़ी, जो गढ़मंडल के बिल्कुल 1661 में अकबर ने अपने जनरल अदम खां को मालवा पर हमला करने भेजा। अब ये अदम खां कौन था, ये जानने के लिए थोड़ा और बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। जब अकबर पैदा हुआ तब हुमायूं दर-दर भटक रहा था। उसका लालन पालन जिस दाई ने किया उसका नाम था महाम अंगा। अकबर जब राजगद्दी पर बैठा तो महाम अंगा का ओहदा बहुत बड़ा हो गया, क्योंकि वो राजा की दाई थी। अकबर अपनी माँ से भी ज्यादा महाम अंगा की सुनता। महाम अंगा का अपना भी एक बेटा था जिसका नाम था अदम खां, जिसे अकबर अपने भाई की तरह मानता था। उन दिनों मालवा के सम्राट Baz Bahadur और रानी Roopmati के प्रेम प्रसंग का चर्चा चारों तरफ था। मांडू का महल बना। रानी Roopmati निहायत थी। अधम सिंह को जब मालवा पर कूच का पता चला तो उसने सबसे पहले अपना नाम आगे किया। इसकी एक वजह यह भी थी कि उसकी नीयत खराब थी और वो धन दौलत के साथ साथ रानी Roopmati को भी हड़पना चाहता था। मालवा पर कब्जे के बाद वो रानी Roopmati को अगवा करने पहुंचा, लेकिन उसका यह मंसूबा कामयाब नहीं हो पाया। कहती हैं कि अधम सिंह ने मालवा के महत्वपूर्ण किले मांडू पर कब्जा किया तो रानी Roopmati ने जहर खाकर अपनी जान दे दी। मालवा जीतकर अधम खान ने अकबर के पास चंद हाथी घोड़े भिजवाए, लेकिन अधिकतर धन संपदा अपने पास ही रख ली। अकबर को जब ये खबर लगी तो वो खुद सेना लेकर मालवा पहुंचा।
अदम खां को जीती हुई धन संपदा आखिरकार अकबर को लौटानी ही पड़ी। महम अंगा के चलते अकबर अदम खां की हरकतों को खूब नजरअंदाज करता, लेकिन पंद्रह में उसकी एक हरकत ने अकबर के सब्र का बाँध तोड़ा। हुआ यह कि साल पंद्रह में अदम खान ने अकबर के वकील मुतलक अतगा खान की हत्या कर दी। वकील मुतलक तब मंत्री पद में सबसे वरिष्ठ पद होता था, मोनार्क के बाद सबसे सीनियर मिनिस्टर, जैसे आज के दे आज के टाइम में हम कहें तो प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री। 2008 में आई फिल्म जोधा अकबर, अगर आपने देखी है तो आपको वो सीन याद होगा। अदम खान ने पीछे से हमला करते हुए प्राइम मिनिस्टर अतगा खान की पीठ में खंजर भोंक दिया था। उसके बाद अदम खान अकबर के कक्ष की ओर बढ़ा। अकबर के साथ हाथापाई के बाद सेवकों ने उसे पकड़ लिया। अपने प्रिय मंत्री की मौत की बात जानकर अकबर का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँचा था। उसने अपने सैनिकों से कहा कि अदम खां को छत से सिर के बल नीचे फेंकें। इमारत सिर्फ क्योंकि दस फीट ऊँची थी, इस कारण अदम खां को चोट लगी, लेकिन उसकी सांस चलती रही। लेकिन अकबर उस दिन रियायत के मूड में था नहीं। उसने सैनिकों को आदेश दिया कि अदम खां को पकड़कर ऊपर लाया जाए और इसके बाद अदम खां को फिर से एक बार छत से फेंका गया, जिसके बाद उसकी मौत हुई। इस विषयांतर के बाद मुख्य कहानी पर लौटते हैं। मालवा हारने के बाद Baz Bahadur ने एक बार फिर बाद में मालवा कब्जाने में सफलता पाई। तब अकबर ने अपने सबसे जाबाज जनरल आसफ खां को सेना सहित मालवा की ओर रवाना किया। मालवा पर कब्जा करने के बाद आसफ खां ने रीवा पे चढ़ाई की और उसे भी मुगल रियासत में शामिल किया। अब जब रीवा और मालवा मुगलों के कब्जे में हो गए तो गढ़मंडल दोनों तरफ से घिर गया। रानी दुर्गावती को मालूम था कि आज या कल मुगल उन पर भी हमला करेंगे। दुर्गावती अपनी राजधानी इसीलिए सिंगौरगढ़ से बदलकर चौरागढ़ किले पर ले आई। इसके ठीक दो साल बाद यानी पंद्रह में आसफ खान ने गढ़मंडल पर हमला कर दिया। गढ़मंडल के मुकाबले मुगलों की सेना बहुत बड़ी थी। रानी दुर्गावती के वजीर आधार सिंह ने उन्हें संधि करने की सलाह दी। तब तब रानी ने जवाब दिया कि बिना स्वाभिमान के जीने से इज्जत की मौत पाना बेहतर है। लड़ाई की तैयारी के लिए रानी अपनी सेना लेकर नर्राई नाला पहुँची। ये एक पहाड़ी इलाका था। इसके दोनों तरफ गौड़ और नर्मदा नदियाँ बहती थी। पहले हमले में रानी के फौजदार अर्जुन दास की मौत हो गई। तब रानी ने खुद फौज की कमान संभाली। मुगल सैनिक जब तराई इलाके में हमला करने पहुँचे तो रानी ने खुद लीड करते हुए मुगलों पर हमला बोल दिया, काउंटर अटैक। इस हमले में मुगलों को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ा, लेकिन रानी दुर्गावती की सेना को बहुत नुकसान हुआ। मुगल पीछे हट रहे थे, रिट्रीट कर रहे थे। ऐसे में रानी दुर्गावती ने अपने सिपह सलाहकारों को बुलाया और उनसे नई युद्ध नीति को लेकर सलाह मशवरा किया। रानी का प्लान था कि अगर वो रात में मुगलों पर हमला कर दें तो सेना चौंक जाएगी। इस प्लान में उनके जीतने के चांसेस सबसे ज्यादा थे, लेकिन मंत्रीगणों ने पहाड़ी इलाके का हवाला देते हुए रात की लड़ाई का विरोध किया और रानी ने इस प्लान को टाल दिया।
यहीं पर उनसे एक बड़ी गलती हो गई। अगले दिन Asaf khan ने दो गुनी फौज लेकर हमला कर दिया। रानी दुर्गावती अपने हाथी सरमन पर बैठी और रण क्षेत्र में कूद पड़ी। उनके बेटे वीर नारायण ने भी युद्ध में हिस्सा लिया। उसने तीन बार मुगल सेना को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया, लेकिन अंत में जब वो जख्मी हो गया तो रानी ने उसे किले की सुरक्षा में भेजा। रानी दुर्गावती को भी युद्ध के दौरान दो तीर लगे और वो बेहोश हो गई। जब उन्हें होश आया, मुगल जीत चुके थे। उनके महावत ने उनसे भाग जाने को कहा। तब रानी दुर्गावती ने एक खंजर निकाला और अपने सीने में उतार लिया। इसी के साथ वो वीरगति को प्राप्त हुई। रानी दुर्गावती की मृत्यु के बाद वीर नारायण मुगल सेना से संघर्ष करते रहे, लेकिन जल्द ही वो भी वीरगति को ही प्राप्त हुए, जिसके बाद गढ़मंडल को मुगल रियासत में आत्मसात किया गया। अकबरनामा में अबुल फजल ने लिखा है, गढ़मंडल से इतना सोना चांदी, जेवरात और धन संपदा मिली कि उसके एक हिस्से की गिनती करना भी नामुमकिन था। Asaf khan ने भी सिर्फ 200 हाथी अकबर के दरबार में भेजकर अब बाकी सारी दौलत हड़प ली, जिसे हासिल करने अकबर को फिर से खुद जाना पड़ा। आगे चलकर मुगलों ने सिर्फ 10 किले अपने पास रखकर गढ़मंडल की बागडोर संग्राम शाह के छोटे बेटे चंद्र शाह के हाथ में दे दी। आगे चलकर ये इलाका मराठाओं के कब्जे में रहा और दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध के बाद इस पर हुआ कब्जा अंग्रेजों का, जिसकी कहानी हम आपको फिर कभी सुनाएंगे तारीख के किसी एपिसोड में। आज के लिए इतना ही। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और इसे कैमरे पर रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त दीपक ने। देखते रहिए The Lallantop.